Hello students, very good evening. आप सभी का स्वागत है आज की इस क्लास में। तो आज भी मजे कर रहे हो आप लोग, हैं उधर क्लास से पढ़ के आए हो जीतू भैया की इतनी लंबी शानदार क्लास कि बस मज़ा ही आ जाए। मतलब मैं प्रॉमिस कर रहा हूँ, अगर मैं हमें इतनी फैसिलिटी मिली होती ना, मजाल है एक नंबर किसी भी सब्जेक्ट में टीचर काट के दिखा देवे, इतनी फैसिलिटी। तो आप सबका देखो धमाकेदार रिजल्ट होना चाहिए, ये आप लोगों से उम्मीद है। तो अच्छा सुनिए सब जने, एक अभी चैट में आप लोगों को लिख करके मेरे को बताना है, न्यूमेरिकल्स में Chemistry में आप में से कितनों को दिक्कत आ रही है। अगर दिक्कत आ रही है तो आपको येस येस लिखना है, Y Y Y Y Y Y करके लिखना है, तो मैं समझ जाऊंगा। फिर अपन लोग डेडिकेटेड कुछ एक क्लासेस कंडक्ट करेंगे इलेवेंथ के बेसिक्स से लेकर के हर एक चीज उनमें मैं आपको कराऊंगा, और एक एक टॉपिक के जितने मेरे को न्यूमेरिकल मिल पाएंगे ना, पाँच पाँच दस दस, तो मैं वो भी कराऊंगा आप लोगों को। एक्स्ट्रा क्लासेस लेकर के एक एक दिन की दो दो क्लासेस करके भी मैं कराऊंगा आप लोगों को। तो आप एक बार लिखेंगे तो I will get to know. ठीक है students, let's begin our today's class. सब जने वीडियो को एक बार लाइक कर दें जितने भी क्लास में आए हैं, और अपन क्लास को शुरू कर रहे हैं। क्लास का शेड्यूल अगर आपको देखने में दिक्कत होती है तो प्लीज़ TELEGRAM Channel को ज्वाइन कर लो, और अगर अभी तक कोई अग्नि बैच में नहीं जुड़ा है तो अग्नि बैच में जुड़े, क्योंकि जो ये क्वेश्चंस के और ये जो बाकी सारी चीज़ें, काफ़ी सारा कंटेंट जो है मैं एक्स्ट्रा कराने वाला हूँ, वो मैं ऐप पर ही आप लोगों को करवाऊंगा। तो यहाँ देखें स्टूडेंट्स, कुछ एक स्टूडेंट्स के नाम मैं ले लेता हूँ जिन्होंने येस भी लिखा ही है। शुभम कुमार, विमला श्रीवास्तव, वीर कुशवाहा, सुनील प्रजापति। एक क्लास को मॉर्निंग में करें, करते हैं बेटा, मेरी बात हुई थी निखिल सर से, तो दरअसल वो जो थर्ड स्टूडियो हमारा प्रिपेयर हो रहा है वो कुछ हुआ है दिक्कत, तो वो कल तक हो जाएगा, तो हम फिर इस पर ब्रेनस्टॉर्म कर सकते हैं कल शाम को या कल रात, परसों रात तक बैठ करके। तो इस हफ्ते तो चलने देते हैं, नेक्स्ट वीक से फिर अपन शिफ्टिंग कर सकते हैं। बलवंत यादव, उदय मिश्रा, रिंकू अनुरागी, निखिल जाट, गौतम कृष्णा, इनोसेंट बॉय, शालिनी गुप्ता, सलोनी गोंद और अंकित कुमार, सुनीता देवी, आंचल नोतियाल, रजनीश कुमार, नैन्सी राजपूत, जंतु कुमार, कपिल प्रजापति, अभिषेक तंवर और बबीता कुमारी, अंकित कुमार, रामकृष्ण, वंदना कनौजिया, भगवान गौर, यश, आईआईटी बॉम्बे, कपिल सिंह, आर्या झा, जय हिंदुस्तान हिंदुस्तान, संदीप लोधी, सुरभित चौहान, मिस्टर ऋतिक कुमार सिंह, रोहित कुमार, दर्शन। प्रॉब्लम तो हो रही है बिल्कुल। कुछ एक स्टूडेंट्स कह रहे हैं नो, जैसे मुजाहिद सैफी कह रहा है कि नहीं दिक्कत नहीं हो रही, वंशिका को भी है, प्रवीण को भी है, खुशबू यादव, प्रिंस राज, अंकिता कोरी, श्रेया अग्रहरी, देवेंद्र कुमार, बिल्कुल प्रॉब्लम है आप लोगों को, ठीक है। Wasim sir, Wasim Ali, yes. Vinod Kumar sir मुझे फीवर है तभी क्लास कर रही हूँ, क्या बात है। Mohammad Ashiq Alam, hi. Sonu sir by math and PCM, यस यस, क्या लिख रखा है आपने, चलो ठीक है। तो लगभग काफी सारे स्टूडेंट्स को दिक्कत है, तो कोई बात नहीं, मैं लेने वाला हूं। और अब से अगर मैं आपको कोई भी न्यूमेरिकल कराऊंगा ना, तो मैं बिल्कुल उसके जड़ में जाकर के खोद करके करवाऊंगा, मैं आपको एक एक लॉजिक बता करके ही कराऊंगा, तो ही आगे बढ़ूंगा। तो शुरू करते हैं। देखो आज की इस क्लास को अपन स्टूडेंट्स, तो आज की क्लास में हमारे को क्या क्या पढ़ना है यहाँ पर देखें सब जने। पिछली कक्षा में हम काफी कुछ पढ़ चुके हैं, यहाँ देखेंगे तो पिछली कक्षा में हम लोग विलेयता अच्छे से पढ़ चुके हैं, ठोसों की द्रव में विलेयता हमारा नेक्स्ट टॉपिक था, विलीनीकरण क्रिस्टलीकरण भी हम अच्छे से पढ़ चुके हैं, संतृप्त और असंतृप्त विलयन क्या होता है ये भी हम अच्छे से पढ़ चुके हैं, विलेय और विलायक को प्रभावित करने वाले कारक कौन से कौन से हैं वो भी हम लोग देख चुके हैं। तो हमने देखा था कि उनकी प्रकृति जो है विलेय की और विलायक की, ध्रुवीय ध्रुवीय, अध्रुवीय अध्रुवीय, समान समान को घोलता है, फिर उन पर ताप का प्रभाव क्या होता है, दाब का प्रभाव क्या होता है, ये समझा था हमने। और फिर सेम टॉपिक हमने गैसों की द्रवों में विलेयता वाला शुरू किया था टॉपिक, जिसमें फिर हमने सिमिलर टर्मिनोलॉजी काम में ली थी, जैसे कि उनकी प्रकृति पे डिपेंड करता है कि गैसें किसी द्रव में घुलेंगी कि नहीं, ध्रुवीय गैसें ध्रुवीय में घुलेंगी, अध्रुवीय गैसें अध्रुवीय में घुलेंगी विलायकों में, और इस तरह से ताप का क्या प्रभाव होता है, दाब का क्या प्रभाव होता है, वो हमें कंटिन्यू करना है। तो आज की क्लास में हम लोग यही चीज कंटिन्यू करेंगे, गैसों की द्रव में विलेयता, ये टॉपिक है। कल जो जितना बता दिया था वो एक बार स्पीड में देख लो कि ज्यादातर गैसें पानी में, एथिल अल्कोहल में या बेंजीन जैसी चीजों में घुल जाती हैं, ज्यादातर गैसें। गैस की विलेयता को प्रभावित करने वाले कारक कौन से कौन से हैं हमारे पास में? गैस और विलायक की प्रकृति। जैसे नॉर्मली आप देखोगे ध्रुवीय गैस होगी तो वो ध्रुवीय विलायक में घुल जाएगी। अगर सबको ध्रुवीय चीजें कौन सी होती हैं, अध्रुवीय कौन सी होती हैं, ये वाली चीज क्लियर है तो फटाफट से चैट में धड़ाधड़ धड़ल्ले से लिख दें यस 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 करके कि हाँ सर हमको क्लियर है। और यहां पर हमने देखा था कि CO2, CO2 gas को हम देखते हैं तो वो दाब बढ़ने पर अच्छे से घुलती है, जबकि जो हमारे पास में बाकी गैसें हैं N2, H2, CH4, C2H6 जो कि अध्रुवीय गैसें हैं, ये बेंजीन जैसे अध्रुवीय विलायकों में शानदार तरीके से घुलती हैं। एक बार इसके लिए भी यस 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 सब जने लिख दें। अच्छा, उसके बाद क्या है हमारे पास में? ताप का प्रभाव, इफेक्ट ऑफ टेम्परेचर। तो टेम्परेचर का प्रभाव अपन ने देखा था, आप सोच लो बचपन से अपन को पता है कि किसी भी पानी को अगर हम क्या करें, गर्म करें, तो क्या गैस उसमें से बाहर निकल जाएगी या उसके अंदर जाएगी। जैसे देख लो कोल्ड ड्रिंक होती है हमारे पास में, अगर कोल्ड ड्रिंक को बहुत ठंडा करके पीते हैं तो क्या होता है, तेज उसमें से गैस जो है महसूस होती है, यहाँ पे तेज अंदर गैस होती है, बहुत गैस उसके अंदर घुल जाती है सारी की सारी। लेकिन अगर वही उसको आप गर्म कर दो तो उसकी गैस जो है बाहर निकल करके आ जाती है। तो इसका मतलब क्या है कि द्रवों में गैसों की विलेयता तापमान बढ़ाने पर कम होती है, गैसें उसमें से बाहर आ जाती हैं। ये क्लियर होगा हम सबको। अच्छा, आपको पता है एक जगह पे मैं निखिल सर के साथ उस दिन गया था कहीं पे काम से, तो हम रास्ते पे खड़े हुए थे तो सामने एक रोड पे एक बोर्ड लगा हुआ था और उस पर क्या लिखा हुआ था, यहां पर भयंकर ठंडी बियर मिलती है, है ना, भयंकर उन्होंने लिखा था ऐसे कि पहले जीरो डिग्री सेल्सियस पर ही निकाल करके देते हैं हम लोग आपको। तो यहां पर राधे राधे भैया, मेरा को शान सर और फिरोज सर ने से नफरत है क्योंकि लोग मुझे खाली ब्लॉक कर देते हैं। प्लीज सर मैं 18 जी मेल बना चुका हूँ, प्लीज मुझे ब्लॉक करवा लो, अनब्लॉक करवा लो प्लीज। विजय बेटा कुछ करते होगे गड़बड़ इसलिए वो ब्लॉक करते होंगे, खैर मैं कह दूंगा उनको, फिर नहीं करेंगे। चलो तो यहाँ देखें सारे के सारे, और ला शातेलिए का नियम कैसे चलता है इनमें वो भी मैंने आपको समझाया था। अब जो है दाब का प्रभाव हमें पढ़ना था, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इससे रिलेटेड है हेनरी का नियम। हेनरी का नियम बहुत फेमस है, बहुत क्वेश्चंस उस पर बन सकते हैं, वो हमें समझना है आज। तो यहाँ देखेंगे आप, ये दाब का प्रभाव है। तो यहां पर आप सब जने ध्यान से देखें, मैं इसको आपको बहुत अच्छी तरह से इमेजिन करवाने वाला हूं, आज पूरी कोशिश करूंगा मैं इमेजिन कराने की। तो ये हमारे पास में एक पात्र है और ये एक हमारे पास में पिस्टन है। तो पिस्टन ऊपर हमारे पास में एक वेट रखा हुआ है, मान लो एक किलो की एक चीज रखी हुई है। तो इसके कारण क्या है, थोड़ा प्रेशर लग रहा है, यूं मान लो ये ऊपर हमारे पास में गैस के कण हैं इस स्पेस में पूरे फैले हुए, और नीचे हमारे पास में लिक्विड दिख रहा है। तो क्या होगा, ये गैसें डुक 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 ऐसे ऐसे उड़ती रहती हैं। तो ये ऊपर भिड़ेंगी, इधर भिड़ेंगी, ऊपर भिड़ेंगी, इधर भिड़ेंगी, लेकिन ऊपर और इधर दीवारों में भिड़ने में क्या है कि वो दीवार में घुस नहीं सकती, इस दीवार के अंदर नहीं घुस सकती, ऊपर नहीं जा सकती, टकरा के वापस आ जाएगी। लेकिन जब वो गैस इधर नीचे लिक्विड के सरफेस पर भिड़ेगी तो क्या है, एक संभावना है कि वो लिक्विड के अंदर भी तो घुल सकती है ना। तो होता ही ऐसा कि कोल्ड ड्रिंक में भरते हैं जैसे लोग गैस, तो वो जो गैस है वो कोल्ड ड्रिंक के अंदर घुस जाती है, तो ये घुस गई गैस अंदर। अब हम चाह रहे हैं कि नहीं और गैस घुले कोल्ड ड्रिंक में, तो क्या दिमाग लगाएं उसके पीछे। तो एक दिमाग ये लगा दिया कि जैसे टेम्परेचर कम होने पर विलेयता ज्यादा होती है, इसको ठंडा कर दिया तो गैसें ज्यादा घुल गई इसमें लिक्विड में। दूसरा दिमाग क्या लगाया, ऊपर से प्रेशर बढ़ा के देखा, जैसे मान लो यहाँ पे एक किलो रखा हुआ था ना पहले, अब तीन किलो ऐसे तीन चीजें रख दी हमने, तीन चीजें यहां पर हमने रख दी। तो हमने कहा कि अब क्या होगा कि जो गैसें हैं वो अब ज्यादा टकराएंगी पहले से, प्रेशर क्योंकि ऊपर से बढ़ गया तो नीचे कम जगह में ज्यादा गैस के कण हो गए। अब बोले हाँ सर बातें तो सही है आपकी। तो क्या होगा, टकराएगी जोर जोर से, दु, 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 तो टक्कर ज्यादा होगी, नीचे दीवार, नीचे पानी की सतह पे गैस के कणों की टक्कर ज्यादा होगी, और क्योंकि टक्कर ज्यादा होगी तो चांसेस ज्यादा होंगे कि ज्यादा गैस के कण अंदर जाएंगे। फिर भाई मोटी बात तो ये है ना, मोटी मोटी कि जितनी ज्यादा बार वो उससे जाके टकराएगी तो संभावना उतनी ज्यादा हो जाएगी कि उतनी ज्यादा गैस उसमें जा रही है। तो इसका मतलब हम लोग साफ साफ देख पा रहे हैं कि जो दाब है ना, जो दाब है वो विलेयता के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। कब? जब किसी गैस को हम घोलने की बात कर रहे हैं किसी लिक्विड में, किसी द्रवीय विलायक में, तो ये द्रवीय विलयन बनेगा यहां पर हमारे पास में। तो यहां पर हमारे भाई साहब प्रकट होते हैं जिनका नाम है हेनरी भाई साहब, एक छड़ी हाथ में लेकर के। तो हेनरी जी कह रहे हैं इनके अनुसार, मतलब हेनरी का नियम है हमारे पास में, तो हेनरी नियम नहीं, हेनरी का नियम है, का को खा गया मैं, तो हेनरी का नियम। तो हेनरी जी भाई साहब के हिसाब से स्थिर ताप पर, तो सबसे पहली चीज आप टेम्परेचर स्थिर करके देखोगे, चीटिंग नहीं करोगे, ऐसे नहीं तुम बीच बीच में टेम्परेचर बदलो, वो ठीक नहीं। तो बोला स्थिर ताप पर किसी गैस की द्रव में विलेयता, कि कोई जो गैस है उसकी द्रव में विलेयता, मतलब वो पानी में कितना घुलेगी, किसी भी लिक्विड में कितना घुलेगी, जनरली पानी मुंह से निकलता है। तो हमने कहा कि किसी भी ताप पर, स्थिर ताप पर किसी गैस की द्रव में जो विलेयता है ना, विलयन, विलयन की सतह पर पड़ने वाले गैस के आंशिक दाब के समानुपाती होती है। इसका क्या मतलब है, इसको थोड़ा समझते हैं। यहाँ पे एक नई टर्म आ गई है आंशिक दाब। मतलब ये क्या कह रहा है, अगर मैं शॉर्टकट में लिखूं तो ये कह रहा है स्थिर ताप, टेम्परेचर आपने स्थिर कर लिया, स्थिर ताप पर क्या सतह पर पड़ने वाले गैस के आंशिक दाब के समानुपाती होती है क्या विलेयता। जो विलेयता है, सॉल्युबिलिटी है, वो किसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, आंशिक दाब के। अब सवाल ये खड़ा हो गया कि सर ये आंशिक दाब है क्या चीज, समझते हैं इसको। उसके पहले एक दो चीजें देख लो। ये सेम नियम, सेम का सेम नियम डॉल्टन नाम के एक वैज्ञानिक हुए हैं, उन्होंने भी हेनरी के टाइम पर ही थे ये, 1803 के आसपास ने हेनरी ने ये नियम दिया था। तो उसी समय पे लगभग डॉल्टन ने भी अलग ही दुनिया में अलग ही बैठे हुए ये नियम उन्होंने भी बना के दिया था, सिमिलर नियम। तो ये ध्यान देने वाली बात है। ये हेनरी वैज्ञानिक का नाम है विलियम हेनरी, इनका पूरा नाम है, और ये इनके बारे में मैं कुछ कुछ और भी जानकारी लेकर के आया हूं, इसको पढ़ेंगे अभी आकर के। बट पहले जो है मैं आपको समझाता हूं कि इनके कहने का क्या मतलब है। एक दो बार मैं वो ना उसके स्टेटमेंट को रिपीट करूंगा, तो आप लोग स्टेटमेंट को थोड़ा सा फोकस देंगे। हम्म, यहाँ एक खाली पेज अपन ऐड करते हैं। यह देखो, इनके नियम का स्टेटमेंट क्या है। इनके नियम के अनुसार स्थिर तापमान पर किसी गैस की द्रव में विलेयता उस गैस की द्रव पर लगने वाले, द्रव की सतह पर लगने वाले आंशिक दाब के समानुपाती होती है। मतलब मोटी मोटी बात यह है, टेम्परेचर रखो कांस्टेंट, विलेयता है मतलब कितनी गैस उस पानी में घुलेगी वो किसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, वो प्रोपोर्शनल है आंशिक दाब के। आंशिक दाब क्या है सर? दाब सुना है हमने आज तक, या आंशिक दाब नई चीज आई है। तो यहां बहुत सिंपल तरीके से समझ रहे हैं। जैसे मान लो ये हमारे पास में एक कांच का पात्र है, मान लो कांच का बर्तन है, इसमें हमारे पास में मान लो ये एक द्रव की सतह है, एक लिक्विड का सरफेस है, पानी है भले ही मान लो ऐसा, और आप हमारे होनहार विद्यार्थी हैं तो आपको हम एक काम दे रहे हैं।
काम यह है कि इधर से आँख लगा करके देखना है। क्या देखना है कि कितनी गैसों के कण इसके अंदर जा रहे हैं। तो जैसे मान लो यहाँ पर दो तरह की गैसें हैं हमारे पास में, जैसे मैंने ये बना दी है <clears throat> छह, या चलो शुरू में पांच पांच बनाते हैं, पांच पीले गैस के कण बना दिए हमने, और मान लो पांच मैंने सफेद गैस के कण बना दिए, पांच वो हैं और पांच वो हैं। और मान लो टोटल दाब जो है ना अभी, वो दाब है हमारे पास में एक एटीएम, वन एटमॉस्फेरिक दाब है, या जिसको सात सौ छियासी, सेवन एटी सिक्स होता है क्या, हम्म, सात सौ छियासी होता है, सात सौ छियासी होता है क्या वो millimetres of H G, seven forty six होता है कैसे ना, मिलीमीटर्स ऑफ एच जी, छोड़ो उसको। तो ये कभी कभी ऐसा होता है नंबर मिक्स हो जाते हैं दिमाग में। तो दाब क्या है हमारे पास में, एक एटमॉस्फेयर मान लो, मतलब ये जो गैसें हैं ये इस सतह पर कितना दाब लगा रही हैं, वन एटीएम का दाब लगा रही हैं। भले ही आप चाहो ना तो इसको आप ऐसा बंद कर लो, भले ही इसको आप मान लो ऐसे बंद कर लो, पिस्टन है कि ये गैसें जो हैं ये बाहर भी नहीं जा सकती और ये इतना दाब इस पर लगा रही हैं, इस सतह पर इतना दाब लगा रही हैं। तो इसमें क्या होगा कि जो सफेद वाले कण हैं उनके कारण दाब कितना होगा, आधा एटीएम होगा, और जो हमारे पास में पीले वाले कण हैं आधा उनके कारण होगा। ये वाली बात कितनों को समझ में आई है, एक बार फटाफट से चैट में लिखें, फटाफट से चैट में भर दें, यस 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 से भर दें सारे स्टूडेंट्स चैट को। हम्म, नमस्ते नमस्ते नमस्ते, भरो। Seven sixty, seven sixty millimetres of H G, ठीक है, वही बात है, एक एटीएम से ही समझ रहे हैं हम लोग। तो आप एक बार के लिए मान लो कि जो है एक एटीएम जो है वो टोटल दाब इसकी सतह पर लग रहा है, दो तरह की गैसें हैं, तो आधा जो है आधे पीले वाले गैस के कण हैं वो लगा रहे हैं दाब, और जो आधा दाब है वो सफेद वाले कण हैं वो लगा रहे हैं। तो आधा एटीएम मान लो इनके कारण लग रहा है, आधा एटीएम इनके कारण लग रहा है। अब हवा में तो दरअसल गैसेस का मिक्सचर ही होता है हमेशा ही, जैसे हमारे चारों तरफ भी जो हवा है उसमें नाइट्रोजन भी है, उसमें ऑक्सीजन भी है, उसमें आप देख लो ना और कुछ भी है, तो वो सारा मिक्सचर है हमारे पास में। तो किसी भी गैस का प्योर दाब नहीं है, केवल एक गैस के कारण दाब नहीं है, अलग-अलग गैसेस के कारण दाब लग रहा है। तो क्योंकि वो अलग-अलग गैसेस के कारण है तो उनको हमने आंशिक दाब बोला कि एक हिस्सा दाब का ये वाली गैस लगा रही है, एक हिस्सा इसके कारण, एक हिस्सा इसके कारण। तो इसीलिए हम यहाँ पे दाब शब्द काम में ही नहीं ले रहे, हम क्या रिस्क में लेना ही नहीं, चक्कर में पड़ना ही नहीं, बोलो आंशिक दाब बोलो आप। तो, तो मैं कहूंगा पीली वाली गैस के कणों का आंशिक दाब आधा एटीएम है और सफेद वाली गैस के कणों का आ-, आंशिक दाब जो है आधा एटीएम है। अब एक बार के लिए मान लो ये तो था हमारे पास में केस वन, केस वन। दूसरी तरफ केस टू में अपन क्या करें, मान लो सफेद वाले जो गैस के अच्छी सफेद वाले जो गैस के कण है मान लो वो ज्यादा हो गए, अच्छाई तो ज्यादा हो ही जाती है ना। फिर कितने हो गए मान लो आठ हो गए, पांच छह सात और ये आठ हो गए हमारे पास में। तो अब क्या होगा कि आठवां हिस्सा जो दाब का है, एक एटीएम का आठवां हिस्सा मतलब 0.8 एटीएम वो सफेद वाले गैस के कणों के कारण होगा, और जो बचा हुआ 0.2 एटीएम है वो किसके कारण होगा, पीले वाले गैस के कणों के कारण होगा। सही बात है, आंशिक दाब की वैल्यू यहां पर बढ़ जाएगी। अब जब आंशिक दाब की वैल्यू बढ़ेगी सफेद वाले कणों के लिए तो क्या होगा, अब ये ज्यादा हो गए कण तो ये टकराएंगे, कहीं भी जाते हैं, ये यूं भी जाते हैं, यूं जाते हैं, भुड़िम भुड़ुम करने, यहां जाते हैं, यहां जाते हैं, आपस में टकरा जाते हैं, यहां टकरा जाते हैं। एक संभावना ये होती है कि अंदर जाते हैं। अच्छा, अंदर जाने के बाद भी स्टूडेंट्स एक चीज देखना, एक संभावना फिर से होती है कि ये कण जो है ना ये वापस निकल करके बाहर आ जाए। एक अपने पास में खतरनाक संभावना है कि ये कण जो है वापस भी बाहर आ सकता है। तो आप जब देख रहे हो तो ध्यान देना है भाई कि अंदर भी कितने जा रहे हैं और कितने बाहर आ रहे हैं, दोनों ही चीजें आपको देखनी है। अब क्या करोगे, अगर आप प्रेशर को इंक्रीज करोगे तो ये कण और पास आ जाएंगे, तो टक्कर होने की संभावना ज्यादा हो जाएगी, टक्कर होने की संभावना। तो आप ये देख पाओगे टक्करें ज्यादा होंगी तो ज्यादा पानी के अंदर जाएंगे, हालांकि पानी से बाहर भी निकलेंगे, उसमें कोई दो राय नहीं। तो यहां पर हम कह रहे हैं कि प्रेशर बढ़ेगा तो टक्कर होने की संभावना बढ़ेगी, और आंशिक दाब का कंसेप्ट हमने क्यों लिया वो मैंने आपको समझा दिया। अब टक्कर ज्यादा होंगी, आंशिक दाब अगर आप बढ़ाओगे यहाँ पे, मतलब प्रेशर बढ़ाओगे, तो इस गैस का आंशिक दाब बढ़ेगा और वो उतनी ही ज्यादा उस पानी में घुलेगी। यही हेनरी का नियम है कि आप दाब बढ़ाओगे तो आंशिक दाब गैस का बढ़ रहा है। आंशिक दाब कौन सा दाब है कि वो गैस के उस स्पेसिफिक गैस के कारण उस द्रव की सतह पर जो लगने वाला दाब है वही आंशिक दाब है। समझ में आ गई सबको ये वाली बात? तो अगर समझ में आ गई है तो हम लोग इसको डेफिनेशन के फॉर्म में लिख सकते हैं। तो यहां देखेंगे सब जने डेफिनेशन की फॉर्म में, इसको लिखेंगे सब जने। जो मेन डेफिनेशन हमें ध्यान रखनी है वो ये है, किसी गैस की वाष्प अवस्था में, गैस का वाष्प अवस्था में, गैस की वाष्प अवस्था में विलेयता, ऐसे लिखा है बुक में कि किसी गैस का वाष्प अवस्था में आंशिक दाब, आंशिक दाब से लिखा है हमने कि किसी, अभी समझाता हूं याद भी कैसे करना है हमको, किसी गैस का वाष्प अवस्था में आंशिक दाब, आंशिक दाब को हम लोग लिखते हैं पार्शियल प्रेशर पी से, वैसे प्रेशर भी पी होता है, आंशिक दाब लिख रहे हैं पी से। तो हम कह रहे हैं किसी गैस का वाष्प अवस्था में आंशिक दाब पी गैस की विलयन में विलेयता के बराबर होता है। अच्छा ये लिख दिया कि मैंने मोल अंश नहीं बताया मैंने आपको, ठीक है ठीक है ठीक है, हम्म, ठीक है ठीक है, दो बार लिखते हैं या तो फिर अपन एक काम करते हैं इसको, आंशिक दाब गैस की विलयन में विलेयता के समानुपाती होता है। अब इसको मैं थोड़ा एडिट करूंगा, ध्यान से देखो, थोड़ा सा इसको एडिट करेंगे अपन, कि हमने लिख दिया कि ठीक है कि विलयन की में विलेयता के समानुपाती होता है, आंशिक दाब जो है वो विलेयता के समानुपाती है, दाब जितना ज्यादा होगा विलेयता उतनी ज्यादा होगी, दाब जितना कम लगेगा विलेयता उतनी कम होगी। तो मैंने कहा यार विलेयता को डिफाइन कर देते हैं। अगर हम, यदि हम देखो ध्यान से देखना, अगर विलेयता को क्या मान ले, यहां से देखो ये जो विलेयता है, यदि विलेयता बराबर क्या है, विलयन में गैस के कणों की, कणों का मोल अंश। मोल अंश जब मैंने आपको पढ़ाया था तो मैंने आपको एक चीज पढ़ाई थी, मोल अंश का मतलब होता है हिस्सा। मोल अंश क्या है ध्यान से समझेंगे सब जने। जैसे मान लो एक सॉल्यूशन है आपके पास में, एक विलयन आपने बनाया, उसमें दो ही चीजें हैं, उस विलयन में लेट्स से आपके पास में केवल और केवल दो चीजें हैं, एक तो ये जो सफेद सफेद ये निशान किया अपन ने वो, और दूसरा ये गैस मिली हुई है मान लो इसमें। तो ये मान लो दो ही चीजें हैं, जो गैस मिली हुई है लेट्स से ये बी है, और ये जो सफेद सफेद आपके पास में विलयन है, ये जो जो भी जिसमें घुला हुआ है ये हमारे पास में ए है, विलायक, और ये विलेय। तो ये हमारे पास में इसके मोल अंश हम कैलकुलेट करते हैं। जैसे मान लो अगर बी के मोल अंश कैलकुलेट करने हो तो हम क्या लिखते हैं, एक्स बी will be equal to N B upon N B plus N A, कि ए के मोल प्लस बी के मोल और ऊपर बी के मोल, इनको जब भाग देते हैं तो एक्स बी आता है, मतलब बी का मोल अंश आता है कि सारे जितने भी, जितने भी मोल है ना इसमें किसी भी चीज के, उनमें से बी का मोल कितना हिस्सा है, मतलब बी के मोल का कितना हिस्सा है, बी का कितना हिस्सा है, ये मोल अंश कहलाता है। तो हम यहां पर कह रहे हैं कि यार जो विलेयता है ना एट द एंड, उसको आप क्यों ना मोल अंश मान लो, विलेयता को मोल अंश मान लो ना, कि वो गैस घुल गई पानी में जाकर के, तो अब उस विलयन में देख लो कि गैस का कितना मोल अंश है, बात खत्म। तो वही विलेयता हो गई ना, अगर ज्यादा मोल अंश हुआ तो विलेयता ज्यादा होगी, कम मोल अंश हुआ तो विलेयता कम होगी। तो मतलब इन्होंने क्या किया, एक टर्म दी। अभी विलेयता को फिर डिफाइन करना पड़ता है, मोल अंश डिफाइंड है तो मोल अंश अगर ज्यादा होंगे तो विलेयता ज्यादा है, मोल अंश कम होंगे तो विलेयता वैसे ही कम इंडिकेट हो रहा है उससे। तो इन्होंने क्या किया, हेनरी भाई साहब ने कहा कि किसी गैस का वाष्प अवस्था में, गैस वाष्प की अवस्था में, ठीक है, उसके ऊपर है ना, उसी लिक्विड के ऊपर वाष्प अवस्था में जो आंशिक दाब है ना पी, वो गैस की विलयन में विलेयता के समानुपाती की जगह हम लोग को बस क्या करना है, इसको विलेयता को हटा करके हमें क्या कर देना है, मोल अंश। विलयन में गैस की विलेयता, गै, आंशिक दाब गैस की विलयन में मोल अंश के समानुपाती होता है, मोल अंश। और मोल अंश को हम लोग किससे लिखते हैं, एक्स से लिखते हैं। क्लियर हुई क्या सबको वाली बात? फिर से सुन लो क्या कह रहे हैं हम लोग। तो हेनरी ने क्या नियम दिया कि कोई भी हमारे पास में गैस है, वो किसी मान लो द्रव के ऊपर पड़ी है गैस, तो ये कह रहा है कितनी ज्यादा द्रव में घुलेगी तो इसकी जो विलेयता है, जो घुलने की जो भी क्षमता है या कितनी घुल सकती है, जो विलेयता है वो किसके समानुपाती है, वो समानुपाती है ये कितना दाब लगाती है इसके ऊपर। तो अब घुल जाएगी तो मोल अंश भी कैलकुलेट कर सकते हैं अपन। तो कितनी घुली हुई है, कितना हिस्सा उस विलयन में उसके मोल अंश है, वही उसकी विलेयता है। तो हमने कहा मोल अंश जो है वो समानुपाती हो गए किसके, आंशिक दाब के। दाब ज्यादा होगा मोल अंश ज्यादा होंगे, दाब कम होगा मोल अंश कम होंगे। बस इतनी सी बात है। फटाफट से सबने चैट में यस लिखें, समझ में आया है तो सबको फील हो, समझ समझ में नहीं फील होना चाहिए यहाँ पे। तो इस नियम को अगर आप शब्दों में लिखोगे, इस नियम को अगर आप देखो शब्दों में लिखोगे तो बड़ा इजी नियम है। क्या है देखो नियम, यहां लिखें या नेक्स्ट पेज पे लिख लेते हैं, चलो नेक्स्ट पेज पे लिख लेते हैं। ये क्या लिखा है यहाँ पे ये भी पढ़ के बताऊंगा मैं आपको, आप चिंता ही मत करो बिल्कुल। तो देखो नियम क्या है हमारे पास में कि जो आंशिक दाब है वो समानुपाती है मोल अंश के बारे के लिए। मोल अंश x से लिखते हैं हम लोग, x is directly proportional to P। तो जितना ज़्यादा आंशिक दाब उस दाब उस गैस के कारण होगा द्रव की सतह पर, उतने ही ज़्यादा मोल अंश उसके विलयन में घुलेंगे उसके। अब इसको जब ये निशान हटाया जाता है यहाँ से, तो यहाँ पे एक स्थिरांक इंट्रोड्यूस होता है जिसको हम लोग के एच लिखते हैं। इसको हेनरीज कांस्टेंट बोलते हैं हम लोग। के एच क्या स्टूडेंट्स, एच नीचे के ऊपर, K H Henry's constant into X है हमारे पास में। फिर इसको कैसे लिखते हैं हम लोग यहाँ पे, के एच बराबर पी बटा एक्स, और यहाँ पर आप लोग लिख सकते हो चाहे तो K H is equals to Henry नियतांक। फटाफट से बता दो, यहां तक समझ में आ गया क्या सबको? फील हो रहा है सर? यस सर, बहुत बढ़िया। यस सर। ज्योतिष जुलावा, राम लखन चौहान, विनोद कुमार, हिमांशु यादव, उमाशंकर कुमार, जायब अली, प्रीति यादव, चेंज कर दीजिए प्लीज़, बिकॉज चार दिन से डेली क्लास में <laughs> सो जा रही हूँ और आई थिंक कि आज भी। बेटा सॉरी प्रीति, करेंगे ना, करेंगे, हम कर रहे हैं बात इस पर। Arya Jha, Vijay UK Joshi, Anjali Rai, innocent boy, yes sir, Ritanshi, Khushboo Yadav, repeat कर दूंगा मैं रिपीट लास्ट में, सिद्धांत कुमार, यस, रुचि दुबे, अंकिता कोरी। सर क्या पानी में ऑक्सीजन पूरी तरह से घुल जाती है? हाँ घुल जाती है, ऐसे कोई दिक्कत नहीं। पूरी तरह से का मतलब है टेम्परेचर पर डिपेंड कर रहा है, अभी बात करेंगे अपन, अभी बताऊंगा, ये चीज़ समझ में आ जाएगी आपको। जोधाना रा भाई साहब, बेटा अब ये नाम कैसे लूँ मैं, अब आपकी शिकायत ये है आप मेरा नाम कभी नहीं लेते हो। सर मैं क्लास ग्यारह की एग्ज़ाम भी आ गया है सर, आप मैं क्या बारह की क्लासेस लूँ या नहीं? अभी इलेवेंथ पढ़ो बेटा, ट्वेल्थ आके बाद में पढ़ लेना, पहले एग्जाम दे लो। चलो, रितेश माहतो, खुशबू, अमन पांडे, इप्सिता बौद्धा, मोहित कुमार, राजन प्रजापति, मोहम्मद आशिक आलम, थैंक यू धनीराम, आनंद कह रहा है। हम्म चलो नहीं, आदित्य को फील नहीं हुआ, बाकियों को हुआ है, तो मैं अभी वापस से आप लोगों को बताऊंगा। बेटा कमेंट सबका ही सर ने स्लो कर रखा है ताकि बहुत ज़्यादा कमेंट नहीं आए ना, इसलिए अभी एक बार समझो, फिर मैं वापस रिपीट करूंगा इसको, पूरा वापस समझाऊंगा मैं आपको। ये देखो यहाँ समझो, चलो दसवीं क्लास में सबने ओम का नियम पढ़ा होगा, V is directly proportional to I लिखते हैं, फिर V बराबर I R सूत्र बनता है हमारे पास में। तो देखो ये भी सिमिलर ही है, P समानुपाती X लिखा हमने, फिर P बराबर K H X कर दिया। अब यहाँ पे K H क्या आ गया हमारे पास में, एक नियतांक क्या आ गया जिसको हेनरी नियतांक हम लोग बोलते हैं। अगर मान लो हमारे पास में कोई गैस है, जैसे हम यहाँ पर जो बुक में एग्जाम्पल दिया है ना वो HCl का एग्जाम्पल दिया हुआ है, तो मान लो यहां पे HCl का आंशिक, HCl का आंशिक दाब लिया है हमने y अक्ष पर, आंशिक दाब बोले तो P, ठीक है। इधर x अक्ष पर हम लोगों ने क्या लिया है, ये y पर है, तो यहां पर आंशिक दाब और मोल अंश दो ही चीजें हैं हमारे पास में। तो साइक्लोहेक्सेन गैस है हमारे पास में, साइक्लोहेक्सेन का लिक्विड है मान लो, साइक्लोहेक्सेन में मौजूद HCl के मोल अंश, ये मान लो आप। तो इन दोनों के बीच में जब हम ग्राफ खींचते हैं ना, टॉर मात्रक लेते हैं दाब का यहाँ पे, तो हमें ऐसा ग्राफ देखने को मिलता है, सीधी रेखा। जैसे V बराबर IR में हमें लगभग एक सीधा ग्राफ देखने को मिलता है ना, मान लो थोड़ा सा इधर उधर होती है वैल्यूज, बट ऐसा एक ग्राफ हमको देखने को मिलता है। इसका मतलब क्या है कि जो आंशिक दाब है P, वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है किसके, मोल अंश के X के। इसका थोड़ा और अपन मतलब समझने की कोशिश करते हैं, आसान बनाते हैं इसको। जैसे मान लो कि ना ये ऐसे है, ये हमारे पास में एक डब्बा है, ये इसमें ऊपर हमने HCl गैस भर दी, ये वाली ये गैस भर दी हमने, और नीचे हमारे पास में ये साइक्लोहेक्सेन का मान लो लिक्विड है यहाँ पे, मान लो, है ना, जस्ट फॉर एन एग्जाम्पल, ऐसे साइक्लोहेक्सेन का लिक्विड है। तो क्या होगा, ये कण टकराएंगे, इसमें घुलेंगे। अब ऊपर से हम लोग क्या कर सकते हैं, प्रेशर बढ़ा सकते हैं। पिस्टन लगा हुआ है हमारे पास में, हम उसको दबा दबा के इन गैस के कणों को और पास में लेके जा सकते हैं यहां से। तो हमने मान लो थोड़ा दबाया, तो जैसे ही हमने थोड़ा दबाया तो प्रेशर बढ़ गया। अब प्रेशर बढ़ा ना, तो जितने मोल अंश या मतलब जितने टुकड़े समझ लो, मोल अंश को आप टुकड़े समझ लो, तो इसके टुकड़े ज्यादा घुल जाएंगे। तो इसके टुकड़े इतने घुल गए मान लो। फिर हमने प्रेशर को और बढ़ाया तो टुकड़े और घुल गए हमारे पास में। प्रेशर को और बढ़ाया तो टुकड़े और घुल गए, प्रेशर को और बढ़ाया तो टुकड़े और घुल गए, प्रेशर को और बढ़ाया तो और घुल गए, और बढ़ाया तो और घुल गए। मतलब जैसे जैसे हम प्रेशर बढ़ाते जा रहे हैं ना, तो वो गैस के उतने ही ज्यादा हिस्सा उस विलयन में घुलता जा रहा है। बस इतनी सी बात है और कुछ है ही नहीं। दाब बढ़ाना है, घुल अपने आप जाएगा, ये समझना है। इसका प्रैक्टिकल एप्लीकेशन देखोगे ना तो आपको ज्यादा अच्छे से समझ में आएगा। तो साइक्लोहेक्सेन हमारे पास में यहाँ पे विलयन है, विलायक है, मतलब घोलने वाला है, इसमें ये गैस घुस रही है जाकर के, ये है बात। अब इसको, अरे गलत बन गया, चलो कोई नहीं, इसको मिटा दूंगा मैं, है ना। यहाँ कुछ लिखा हुआ है हमारे पास में, ये समझ गए होंगे ना, मिटा देता हूं। क्या लिखा है हमारे पास में यहां देखें स्टूडेंट्स, KH का मान गैस की प्रकृति पर निर्भर करता है। मतलब ऐसा नहीं है जैसे मोल होता है ना, एक मोल फिर ऑक्सीजन के में भी सेम होगा संख्या 6.022 गुणा दस की घात तेईस, हाइड्रोजन में भी सेम होगी, किसी में भी, किसी भी गैस को ले लोगे, किसी भी चीज का एक मोल ले लोगे सेम होगा। लेकिन यहां ऐसा नहीं है। ये जो KH का मान है, हेनरी के कांस्टेंट का मान है, ये हर एक गैस के लिए अलग अलग है। गैस चेंज होती है, KH का मान चेंज हो जाता है, गैस चेंज होती है, KH का मान चेंज हो जाता है। तो इसलिए समान ताप पर विभिन्न गैसों के लिए KH का मान भी अलग अलग होता है। दोनों ही बातों पे, अगर टेम्परेचर चेंज कर दोगे तो भी KH का मान बदल जाता है, अगर आप गैस चेंज कर दोगे सेम टेम्परेचर पर तो भी KH का मान अलग होता है। दोनों ही बातों पर डिपेंड करता है KH का मान। तो यहां देखें सब जने क्या है हमारे पास में, यहाँ पे कोई गैस है, जैसे मान लो हीलियम है, हाइड्रोजन है, नाइट्रोजन है, N2 है, O2 है, O2 है। अब आप, आप सोचो सर दो दो बार N2 दे रखी है, सर दो दो बार O2 दे रखी है, पागल हो गया है क्या ये किताब वाला? बोले नहीं बिल्कुल भी पागल नहीं हुआ है। समझो हीलियम दो सौ तिरानवे तापमान पर इसके KH का मान इतना दे रखा है प्रति किलो बार, इसका मात्रक है KH का। वो तो देखो मात्रक कैसे निकालते हैं सब जने देखेंगे यहाँ पे। अगर मेरे को मात्रक निकालना है KH का मान लो, तो मैं फॉर्मूला में से देखूंगा कि KH इक्वल है हमारे पास में P बटा X के। P क्या चीज है हमारे पास में सर? P है आंशिक दाब, और दाब मतलब दाब, आंशिक दाब हो या दाब हो, उसका मात्रक तो क्या होगा हमारे पास में, बार हो सकता है, या फिर आप कह सकते हो बार हो सकता है, किलो बार हो सकता है, कुछ भी हो सकता है ना, हमारे पास में वो कोई दिक्कत नहीं है। और X जो है हमारे पास में ये तो मोल अंश है, इसका कोई मात्रक नहीं होता, तो इसका मात्रक है ही नहीं। अब यहां आप देखोगे तो मात्रक किलो बार लिया है हमने। अब किलो बार लो तो मेगा बार लो, गीगा बार लो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ रहा वैसे भी, तो किलो बार ले रखा है हमने वहां पे। तो क्या कह रहा हूं मैं आपको, हीलियम दो सौ तिरानवे ताप पर इतनी घुलती है पानी, मतलब KH का मान इसके लिए इतना दे रखा है, पानी में इतनी नहीं घुलती, इसका मान KH का इतना दे रखा है। फिर यहाँ पे देखोगे हाइड्रोजन के लिए दो सौ तिरानवे टेम्परेचर पर इतना दे रखा है H2 गैस के लिए KH का मान। N2 का देखोगे तो दो सौ तिरानवे पर इतना मान है 76 है, और N2 का ही 303 तापमान पर देखोगे तो 88 है। इसका मतलब क्या है देखना, अब यहां पर मैं ध्यान से एक कंसेप्ट समझाने वाला हूं आपको। देखो N2 गैस के लिए दो सौ तिरानवे केल्विन टेम्परेचर पर जो KH का मान है वो 76.48 किलो बार है। फिर से सुनेंगे सारे स्टूडेंट्स, N2 का मान दो सौ तिरानवे केल्विन टेम्परेचर पर KH का जो मान है वो 76 है, और N2 का ही 303 केल्विन टेम्परेचर पर मान ज्यादा है, 88 है, बढ़ गया मान। तो अगर समझना अगर टेम्परेचर बढ़ेगा, थोड़ा सा दिमाग लगाना, टेम्परेचर बढ़ते ही तो गैस पानी से बाहर आ जाएगी या उस विलयन में से बाहर आ जाएगी। क्यों? क्योंकि जैसे ही गैस तुम टेम्परेचर बढ़ा दोगे तो नीचे वाला जो विलयन है उसके कण भी हिलने लग जाएंगे, शेक करने लग जाएंगे, तो अंदर जो गैस का कण आएगा वो भी ऐसे ऐसे होके फट से बाहर निकल जाएगा, डांस करके फट से बाहर निकल। जैसे ही टेम्परेचर बढ़ाते जाओगे तो उस विलयन में से गैस बाहर आती जाएगी। सिंपल कोल्ड ड्रिंक की बोतल याद कर लेना कि जैसे ही टेम्परेचर बढ़ता है, गर्मी होती है, तो गैस उसमें से बाहर आ जाती है, बुलबुले सारे के सारे बाहर आने लग जाते हैं। तो इसका मतलब देखो, टेम्परेचर बढ़ने पर विलेयता कम होगी, इसका मतलब है टेम्परेचर बढ़ने पर विलेयता कम होगी, बिल्कुल सही बात है सर। तो हम कह रहे हैं कि सर यहां पे जो KH का मान है वो भी तो बढ़ रहा है, इसका मतलब KH का मान बढ़ने पर भी विलेयता कम होनी चाहिए, KH का मान बढ़ने पर भी विलेयता कम हो जानी चाहिए। आई बात समझ में? तो KH का, KH जो है वो भी विलेयता के इनवर्सली प्रोपोर्शनल है। देखो ये भी समझाता हूं मैं आपको, सूत्र से भी समझ में आएगा कैसे। अगर आप इस सूत्र को ध्यान से देखो, इस सूत्र को ध्यान से देखो, इस P को एक बार के लिए फिक्स करो तो क्या आएगा आपके पास में, KH is inversely proportional to X। X किसको बता रहा है? X असल में विलेयता को ही तो बता रहा है कि कोई चीज इसमें कितनी ज्यादा घुलेगी, किसी के कितने मोल ज्यादा घुलेंगे वही तो उसकी विलेयता है, वही तो उसका मोल अंश है ना, कि किसी विलयन में कितना ज्यादा मोल किसी गैस का घुला हुआ है। तो कह रहा है ये विलेयता को ही दिखा रहा है, तो मोल अंश और ये जो KH है व्युत्क्रमानुपाती है। अगर विलेयता ज्यादा होगी या मोल अंश ज्यादा होंगे तो KH का मान कम होगा, मतलब KH का मान जितना कम होगा गैस उतनी ही ज्यादा उस विलयन में घुलेगी। सबको ये बात समझ में आनी चाहिए। सिमिलरली देखो ऑक्सीजन के लिए भी है, यहां पे एक क्वेश्चन है छोटा सा, दो सौ तिरानवे केल्विन टेम्परेचर पर हम लोग देख रहे हैं कि KH का मान है 34.86, मतलब कम है वैल्यू, और वही फिर हम लोग 303 केल्विन टेम्परेचर पर देख रहे हैं कि इसका KH का वैल्यू 46 से ज्यादा हो गया वैल्यू। तो कम टेम्परेचर पर अगर मैं देखूं तो ऑक्सीजन जो है वो पानी में ज्यादा घुली हुई रहेगी और ज्यादा टेम्परेचर पर कम होगी। तो इसीलिए मछलियां कहां ज्यादा मिलती है, या पानी में रहने वाले जो भी जीव हैं कहां ज्यादा मिलते हैं, ठंडे पानी में ज्यादा मिलते हैं। क्यों? क्योंकि ठंडे पानी में ज्यादा ऑक्सीजन घुली हुई होती है। अभी एक स्टूडेंट पूछ रहा था ना कि सर पानी में क्या सारी ऑक्सीजन घुल जाती है, सारी से क्या मतलब है, ज्यादा ऑक्सीजन कहां घुलेगी? अगर पानी ठंडा होगा, टेम्परेचर अगर कम होगा तो विलेयता ऑक्सीजन की ज्यादा होगी। क्यों? क्योंकि KH का मान भी कम होगा। KH का मान जितना कम होगा विलेयता उतनी ही ज्यादा होगी, गैस उतनी ही ज्यादा विलयन में घुलेगी। KH का मान कम होना चाहिए। तो यहां पर वही चीज कह रहे हैं कि टेम्परेचर कम होगा, KH का मान जो है कम होगा।
फायदा ही फायदा है हमारे लिए, टेम्परेचर कम और के एच का मान कम, मजा ही आ गया, सेटल मामला। और एक ग्राफ का एग्जाम्पल भी हम लोगों ने ले लिया। देखो चलो आगे देखो, अब अब है हमारे पास में यहाँ पे एक और ये टेबल हमारे बुक में दरअसल दे रखी है, ये अलग-अलग चीजों के लिए हमारे पास में के एच का वैल्यू बता रखा है कि देखो इतना इतना होता है अलग-अलग टेम्परेचर्स पे, मतलब you know different different temperature हमें लिखे हुए हैं। अलग-अलग गैस के लिए के एच का मान अलग-अलग है और अलग-अलग टेम्परेचर्स पर भी अलग-अलग हो जाता है। जितना कम होगा गैस उतनी ही ज्यादा घुलेगी, बस ये ध्यान देना सबको। नेक्स्ट देखेंगे सब जने। अच्छा यहाँ पर मुझे आपको कुछ बताना था, हम्म, क्या बताना था, बस यही बताना है, है ना। आप इस बात को मेंशन करना चाहें तो कर लें कहीं पर, जैसे फॉर्मूला है हमारे पास में, बार बार लिखोगे तो याद हो जाएगा, के एच और ए इंटू एक्स है। फिर इसको आप यहाँ पर लिखेंगे के एच बराबर है पी बटा एक्स, तो यहाँ पर आप देखोगे कि के एच जो है वो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है एक्स के, जिसका मतलब है कि जो के एच है वो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है विलेयता के, विलेयता के। समझ गए सारे स्टूडेंट्स? इसका मतलब क्या है, के एच का मान बढ़ेगा तो विलेयता, जिसको यहां पर हम लोगों ने मोल अंश से डिफाइन किया है, मोल अंश घटेगा। समझ गए? अगर के एच का वैल्यू बढ़ेगा तो मोल अंश का जो मान है ना, या जो विलेयता का मान है वो कम हो जाएगा, और वाइस वर्सा। अब देखना, तापमान बढ़ने पर के एच का मान भी बढ़ जाता है तथा विलेयता का मान कम हो जाएगा, मोल अंश का मान कम हो जाएगा। अगर तापमान कम होगा तो के एच का मान कम होगा, के एच का मान कम होगा तो विलेयता बढ़ जाएगी। सिंपल है, बहुत सिंपल है। चलो देखो आगे देखते हैं। अब एक क्वेश्चन है, हम लोग इसको करते हैं पहले फटाफट से। अच्छा क्वेश्चन है, एग्जाम्पल है, NCERT का ही एग्जाम्पल है। ऐसे क्वेश्चंस मैं बहुत सारे आप लोगों को प्रैक्टिस करवाने वाला हूं इस साल। मैं आप लोगों की जान से पीने वाला हूं ऐसे, ठीक है, नींबू पानी की तरह। तो यहां देखो क्वेश्चन क्या है, यदि N2 गैस को दो सौ तिरानवे केल्विन पर जल में से प्रवाहित किया जाए तो एक लीटर जल में कितने मिली मोल N2 गैस विलय होगी। तो देखो हमको क्या-क्या दिया है, एक बार नोट डाउन करो। तो हमको पहले तो बोला है टेम्पर N2 गैस है और टेम्परेचर दो सौ तिरानवे फिक्स किया है। तो देखो टेम्परेचर को हमें एज सच कोई यूज में नहीं लेना, वो तो हमें दिया है बस। जल में से प्रवाहित की जाती है N2 गैस एक लीटर जल में से, तो जल की मात्रा हमको कहेंगे वॉल्यूम ऑफ H2O अगर मैं बोलूं तो हमें दिया है वन लीटर। एक चीज मैं आपको बताऊं, पानी के लिए, केवल पानी के लिए, सबके लिए नहीं, जो एक लीटर है ना वो एक हजार ग्राम के बराबर है, केवल पानी के लिए, सबके लिए नहीं। फिर से ध्यान सुन लेना, हर चीज के लिए अलग अलग होता है, पानी के लिए ये चीज है हमारे पास में। तो कह रहा है एक लीटर जल में से प्रवाहित की जाए तो N2 गैस कितनी, कितने मिलीमोल उसमें घुलेंगे। तो N2 गैस के मिलीमोल में मात्रा पूछ रहा है, मतलब N2 गैस की मात्रा पूछ रहा है, कितने मोल पूछ रहा है कुल मिला के। तो मोल को हम लोग ऐसे लिखते हैं N से, N किसका, N2 का पूछ रहा है। तो ये चीज हमसे पूछी गई है और हमें बोला है आगे N2 का आंशिक दाब जो है 0.987 बार है। तो इसका जो आंशिक दाब है, प्रेशर है N2 का, वो कितना है 0.987 बार, ठीक है। फिर हमको बोला है तथा दो सौ तिरानवे केल्विन पर N2 के लिए KH का मान, देखो इस स्पेसिफिक टेम्परेचर पर KH का मान मेंशन किया है इसने हमको, सेम टेम्परेचर पर दो सौ तिरानवे पर ही। तो KH का मान कितना है हमारे पास में N2 के लिए, खास N2 के लिए, हर गैस के लिए अलग है। तो यहाँ पे ये है 76.48 किलो बार। अब ये बार में है तो इसको भी बार में ही कर लो, फिर तो हजार से गुणा कर दो तो 76480 बार आ जाएगा। यहाँ तक तो मैंने केवल चीजें लिख ली जो मेरे को क्वेश्चन में पूछी गई हैं और बताई गई हैं। अब मैंने सोचा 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 तो मैंने सोचा यार एक तो अभी भी मैंने हेनरी का नियम पढ़ा है, KH का मान कहीं भी अगर आ रहा है, दिख रहा है आपको, तो वो तो हेनरी कांस्टेंट है, और हेनरी कांस्टेंट हेनरी के नियम के बिना तो लगेगा नहीं। तो हेनरी का नियम हमने याद किया तो हमने कहा sir P is equals to P जो है हमारे पास में आंशिक दाब, वो बराबर है के एच इंटू एक्स के। ये हमारा हेनरी का नियम है। हमसे पूछा क्या है क्वेश्चन में, हमसे तो एन पूछा है, मोल पूछे, मोल तो है नहीं इसमें, क्या करें सर। तो हमने कहा यार ये देखो ये चीज तो दे रखी है हमको, ये चीज दे रखी है, जो खेल खेलना है वो इसके साथ खेलना है। तो ये मतलब ये हो गया, इसका भी कोई फॉर्मूला है क्या अपने पास में? बोले है सर, मोल अंश वाला फॉर्मूला। तो मोल अंश का फॉर्मूला नाइट्रोजन के लिए क्या होगा, एक्स एन टू। कैसे निकलेगा, तो अब यहाँ पे दिमाग लगाएंगे सबने। हमें कहा जा रहा है कि हमारे पास में एक मान लो पात्र में क्या है, एक लीटर पानी है, एक लीटर मान लो हमारे पास में पानी है, इस पानी में से हमने नाइट्रोजन गैस को प्रवाहित किया, समझे। जैसे मान लीजिए एक पाइप है हमारे पास में, डुक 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 करके इसमें से हमने बुलबुले निकाले, ऐसे बुड़ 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 बुड़, तो कितने मोल जो है घुल पाएंगे इस पानी में नाइट्रोजन गैस के, ये हमारा सवाल है। तो ये जो यहाँ पर विलयन बना, ये कैसा विलयन बना, द्विअंगी विलयन बनाना, इसमें दो ही चीजें हैं, क्या क्या है, एक तो है पानी और दूसरा है नाइट्रोजन गैस, तीसरी तो कोई चीज है नहीं इसमें। तो यहाँ पे जो मोल अंश का फॉर्मूला होगा वो क्या होगा, N of N two upon N of N two plus N of H two O, मतलब पानी के मोल प्लस नाइट्रोजन गैस के मोल जो हैं वो हमारे पास में नीचे भाग में आ जाएंगे। इसमें बोलो किसी को कोई दिक्कत परेशानी हो तो लिखो। यहां तक क्लियर हो गया क्या सबको? अब समझ जाएंगे आप लोग कि कैसे करना है हमें। तो हमसे जो चीज पूछी है असल में वो ये रही, ये हम निकाल लेंगे, कोई बड़ी बात नहीं है, हम निकाल लेंगे इसको। तो सबसे पहले हम इसी में से कैलकुलेट करेंगे ताकि हमारे पास में जो है ये चीज यहाँ तो फिर यहाँ से ले लेते हैं, पहले अपन एक्स एन टू निकाल लेते हैं, इस फॉर्मूला को रख के एक्स की वैल्यू आ जाएगी, फिर इस इक्वेशन में से एक्स ऑफ एन टू निकालना है, एन ऑफ एन टू निकालना है, मतलब हमें बताना है कि पानी में कितने मोल जो हैं एन टू के घुले हुए हैं, और हमें बस वो मिली मोल में बताना है। जैसे सेंटीमीटर में पूछा है, मान लो कोई आंसर मान लो मीटर में आ रहा है, हमसे सेंटीमीटर में आंसर पूछा है, तो वो तो कर लेंगे, वो तो कोई बड़ी बात नहीं है। तो सबसे पहले तो हम x का मान निकाल सकते हैं यहाँ पे हेनरी का नियम लगा करके। तो हमने कहा यहाँ x बराबर क्या हो जाएगा, p बटा के एच के बराबर हो जाएगा। तो x का वैल्यू देखो, p है हमारे पास में ये रहा 0.987 bar divided by K H का वैल्यू कितना है हमारे पास में सिक्स सेवन सिक्स चार सौ अस्सी बार। काट दो, टिक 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 टिक, काटो काटो बैठ के तुम काटते रहो, मैं सीधा आंसर लिख रहा हूं इसका। तो इसको डिवाइड जब दोगे तो ये आएगा आपके पास में 1.29 गुणा 10 की घात माइनस पाँच, one point two nine गुणा 10 की घात माइनस पाँच, मतलब ये वन पॉइंट, ये है आपके पास में जीरो पॉइंट एक दो तीन चार और ऐसे करके टू नाइन ऐसा कुछ करके नंबर है आपके पास में। भाई साहब ये कर दिया हमने, बार से बार कैंसिल हो गया, कुछ बचा नहीं। मोल अंश का जो है हमारे पास में कोई मात्रक नहीं होता है। ये x का वैल्यू आ गया। अब इस वैल्यू को उठा के यहां रखो दूसरे फॉर्मूला में। अब देखो एक बार इस फॉर्मूला को मैं बस वापस लिख रहा हूं। ऊपर क्या है हमारे पास में n of N two divided by, इसको थोड़ा सा ध्यान से देखना, मैं सीधा ही ऐसे लिख रहा हूं, मैं एक चीज खा गया, n of N two खा गया मैं। क्यों मैं खा गया n of N two? उसके पीछे रीजन है कि यार नाइट्रोजन का मोल अंश, मतलब पानी के इतने सारे मोल हैं, नाइट्रोजन का बहुत छोटी संख्या होगी ना। कैसे बहुत छोटी संख्या होगी सोच के देखो आप, बहुत छोटी संख्या होगी। हम्म, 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 बताते हैं आपको कैसे होगी बहुत छोटी संख्या। ब्रुम, ब्रुम, ब्रुम।
हम्म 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 मतलब बस मैं ये बता रहा था आपको कि नाइट्रोजन के जो मोल हैं यहाँ पर वो एक बहुत ही छोटी संख्या होगी, तो उसको हम लोग इग्नोर करेंगे ना। सोच रहा हूँ मैं कि क्यों होगी वो इतनी छोटी संख्या, अभी बताता हूँ आपको मैं। समझो, जैसे समझना, इसको थोड़ा सा समझेंगे एग्जाम्पल लेके। जैसे मान लो एक बार के लिए जो n of H two O है ना, ये बराबर है एक लाख के, ठीक है। अब आप इसमें n ऑफ एन टू जोड़ रहे हो नीचे, भाई टोटल क्योंकि दोनों ही चीजें हैं। अब मान लो कि n ऑफ एच टू है, एन टू जो है हमारे पास में नाइट्रोजन के जो मोल हैं वो वन है, वन, तो दोनों को जोड़ोगे तो क्या आएगा, कुछ फर्क पड़ा क्या? तुम एक लाख का भाग दो या एक लाख एक का भाग दो, आंसर तो लगभग सेम ही आना है, क्योंकि गैसें द्रवों में बहुत थोड़ी सी मात्रा में विलय होती हैं, बहुत थोड़ी मात्रा में। मैं आपको यह समझाना चाह रहा हूं अभी। अभी देखो, इसको मैं आपको प्रैक्टिकली क्लियर करूंगा इस बात को अभी, मतलब ये देख के, ये एग्जाम्पल से ही आपको ये क्लियर होगी ये चीज। तो एक बार के लिए आप ये मान लो कि इसके एन टू के जो मोलों की संख्या है वो कम है, बहुत कम मात्रा में घुल रहे हैं इसमें, तो इसको इग्नोर कर रहे हैं एक बार के लिए हम लोग। तो यहां से एन एन टू का वैल्यू क्या आएगा हमारे पास में, N H two O into this X of N two into N of H two. अब यहां पे देखोगे ये वैल्यू तो है हमारे पास में, एक्स ऑफ एन टू तो निकाल लिया था हमने, 1.29 गुणा दस की घात माइनस पांच आ जाता है हमारे पास में, इंटू नंबर ऑफ मोल्स कितने हैं, एच टू ओ के मोल कितने होंगे। तो मोल कैसे निकालते हैं, किसी वस्तु का कितना द्रव्यमान है हमारे पास में, किसी पदार्थ का कितना द्रव्यमान है। तो यहां पर आपको देखो क्वेश्चन में शुरू में ही बोला है एक लीटर पानी है, मतलब एक हजार ग्राम द्रव्यमान है उसका। कितना द्रव्यमान है, एक हजार ग्राम डिवाइडेड बाय मोलर द्रव्यमान कितना होगा पानी का, मोलर मास, तो मोलर मास होगा 18, दो हाइड्रोजन का 16 ऑक्सीजन का, दोनों को जोड़ोगे तो 18, तो यहां पे आएगा 18 ग्राम प्रति मोल। याद आ रहा है, ये बेसिक कराया था मैंने, इसीलिए कराया था, समझाया था इसीलिए मैंने आपको। तो अभी 18 का डिवाइड दोगे जब आप 1000 में, तो अठारह पंजे नब्बे होता है, तो ये 55.5555 आता ही जाएगा। तो इसको क्या लिखोगे आंसर में आप, 1.29 इंटू टेन की पावर माइनस फाइव, और ये है आपके पास में मल्टीप्लाइड बाय 55.555555, और ये प्रति मोल है तो ये ऊपर आके हमारे पास में मोल हो जाएगा। इन दोनों को आप मल्टीप्लाई करोगे तो ये आपके पास में आएगा 7.16 इंटू टेन की power minus four, seven point one six into ten की पावर माइनस फोर मोल। इसको मिली मोल में हमसे आंसर मांगा है, तो मिली मोल में करने के लिए क्या करेंगे हम, इसको पॉइंट को जो है इधर खसका देंगे, तो यहाँ पे टेन की पावर माइनस थ्री हो जाएगा। समझ रहे हैं सारे स्टूडेंट्स? तो ये हो जाएगा हमारे पास में zero point seven one six milli mole.
टेन की पावर माइनस थ्री को जो है हम लोग मिली लिखते हैं। अब एक बार सब जने ध्यान देंगे, पानी के कितने मोल है यहाँ पे? 55.5। कितने मोल्स हैं? 55.5। और जो इसमें हमारे पास में मान लो ये घुला हुआ है, नाइट्रोजन गैस घुला हुआ है, ये कितना घुला हुआ है? 0.716 मिलीमोल, मतलब 0.000716 मोल। मतलब पानी कितना घुला हुआ है लगभग इसमें, मतलब इसमें नाइट्रोजन गैस कितनी घुली हुई है? 0.123716 मोल। और पानी कितने मोल है इसमें? पानी है 55.5 मोल। तो कितना छोटा सा हिस्सा है नाइट्रोजन गैस का इसमें घुला हुआ, अगर दोनों के मोलों की संख्या देख रहे हैं तो हम लोग, बहुत छोटा सा हिस्सा। तो इसीलिए बस मैं आपको कह रहा था कि यहां पे हम लोग उसको नीचे भाग देने में नेग्लेक्ट कर सकते हैं। मतलब आप 100 से भाग दो या hundred point zero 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 one two three का भाग दो, क्या माथापोड़ी करनी है, 100 ही लो फिर। तो उसको इग्नोर करना होता है हमको। यहां तक सबको क्लियर हुआ क्या? बोले सारे स्टूडेंट्स? हम्म, सब जने यहाँ पे चैट में लिखें फटाफट से, और चैट में ध्यान कम दें। अरे डेरिवेशन नहीं भाई, क्वेश्चन करा रहा हूं बेशर्मो। कहाँ है ध्यान आपका? उमा शंकर को नहीं, नहीं समझ आया, सृष्टि को समझ में आ गया। यस सर, राजकुमार का नो सर, साक्षी का yes sir, yes sir, Ritanshi, Nitin yes, Heena करी सर बस करिए, आ गया। <laughs> ये लाल सिंह सर छुट्टी छुट्टी छुट्टी। क्लियर है कृष्णा को? आलोक को नींद आ रही है बेटा, थप्पड़ वप्पड़ मारो खुद को गाल पे खींच के, नींद नहीं आएगी, है ना। Yes Riya clear, okay, yes Vivek, Makhan Gurudev time change please. <laughs> मक्खन नहीं मेरे पास। जोधाना यस ओके, अंकिता को आ गया, शाहिना को आ गया। अब कल पढ़ाई का नहीं, थोड़ा सा और पढ़ेंगे। My world Siddhant Kumar yes sir, innocent no sir, yes sir, yes sir, yes sir, clear sir. Urja Saxena, Nancy YouTube, M K Pankaj, clear नहीं है इनको। Chemistry में सेल्फ स्टडी के पर मैं बता दो सर, फोड़ लोगे तो हो जाएगी Chemistry में सेल्फ स्टडी क्लियर, बट फिर से बता दो। चलो ठीक है, ऑलमोस्ट 90% से ज़्यादा को तो क्लियर ही है, कुछ एक को नो क्लियर है, तो कोई बात नहीं, वो वापस पढ़ेंगे, बच्चे हैं हमारे होशियार होनहार। अब एक बार समझें हेनरी के नियम के अनुप्रयोग देखते हैं एक बार, अच्छा मजा आएगा आप लोगों को यहाँ पे। तो हेनरी का नियम का सबसे पहला अनुप्रयोग है सोडा जल और शीतल पेयों में, जो भी कोल्ड ड्रिंक बाहर बाजार में मिलती है, जो सोडा वाटर जो हमारे पास में बाजार में मिलता है, उनमें विलेयता बढ़ाने के लिए देखो क्या लिखा है हमने, CO2 की विलेयता बढ़ाने के लिए ज्यादा CO2 घुले तो हम क्या करते हैं, बोतल को अधिक दाब पर बंद किया जाता है, काफी प्रेशर बाहर से रखा जाता है और उस प्रेशर पर उस बॉटल को सील टाइट कर देते हैं वो लोग। तो बाहर से जब ज्यादा प्रेशर लग रहा होता है तो CO2 gas का भी उस विलयन की सतह पर ज्यादा आंशिक दाब होता है, तो वो ज्यादा उस पानी के अंदर घुस जाती है। बस इतनी सी बात है, यही उसका नियम है। हेनरी का नियम क्या है, आंशिक दाब बढ़ेगा तो विलेयता भी बढ़ेगी, मतलब मोल अंश जो होंगे गैस के उस लिक्विड में वो भी बढ़ जाएंगे। बस इतनी सी बात है। विलेयता बढ़ेगी कब, जब आंशिक दाब बढ़ेगा। तो ज्यादा दाब पर उन बोतलों को बंद किया जाता है ताकि ज्यादा गैस जो है उनमें घुल जाए। अच्छा ये वाला सुनना, एक हमारे पास में मेडिकल कंडीशन होती है, इसको हम लोग बोलते हैं डी, अ, डीकम्प्रेशन सिकनेस, डीसीएस, डीकम्प्रेशन सिकनेस, या इसको अंग्रेजी में बेंड्स बोलते हैं हम लोग, बेंड्स। क्या है, बहुत इंटरेस्टिंग चीज है, सुनना। इस पे एक टेड एड का वीडियो है, अगर आप वो देख पाओगे तो समझ पाओगे। टेड एड बड़ा अच्छा मेरे को एक प्लेटफॉर्म लगता है टेड एड का, उसे जरूर देखना। बेंड्स, बेंड्स क्या होता है सुनेंगे समझेंगे ध्यान से सुनेंगे। ये हेनरी के नियम पर ही बेस्ड है। अगर मान लो हम समुद्र के अंदर जाते हैं तो समुद्र के अंदर क्या होगा, हम ज्यादा देर तो रह नहीं सकते, तो इसलिए हम लोग क्या करेंगे, वहां पे ऑक्सीजन गैस का सिलेंडर पहन के जाते हैं। इसको हम लोग स्कूबा डाइविंग, डाइविंग बोलते हैं। क्या बोलते हैं, स्कूबा डाइविंग। जो गोताखोर होते हैं ना समुद्र में, जो गोता लगाते हैं काफी गहराई तक, तो वो, वो बैग पहन के जाते हैं ऑक्सीजन वाला, जिसमें ऑक्सीजन गैस होती है। लेकिन फिर भी एक प्रॉब्लम है, समझना क्या प्रॉब्लम है, और समझ में आए ना अगर आपको तो खड़े होकर डांस जरूर करना अपनी जगह पे अभी के अभी। अब मान लो क्या हुआ, ये गोताखोर है, इसने वो अपने बैग पे पहन लिया ऐसे पीठ पे, पीठ पे, और एक कूद गया डुबुक करके। अब ये धीरे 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 नीचे आ रहा, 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 नीचे आ रहा। तो अब ये जैसे जैसे नीचे आ रहा है तो इसके ऊपर चारों तरफ से लगने वाला प्रेशर का मान बढ़ रहा है। समझ रहे हैं, प्रेशर की वैल्यू बढ़ रही है चारों तरफ से जो लग रहा है। यहां पर मान लीजिए हल्का हल्का सा प्रेशर था इसके चारों तरफ, नॉर्मल वन एटीएम का प्रेशर था इस पे। अब मान लो जब ये अंदर घुसा तो यहां थोड़ा ज्यादा हो गया प्रेशर, क्योंकि चारों तरफ से पानी भी तो प्रेशर लगाएगा ना। जब ये व्यक्ति यहां आया तो इसके ऊपर बहुत ज्यादा प्रेशर लग रहा है, क्योंकि चारों तरफ से पानी की मात्रा बहुत ज्यादा है। मान लो ऊपर से, नीचे से, इधर से, दाएं से, बाएं से, हर जगह से पानी ही पानी चारों तरफ इसके इसको दबाव, दबाव डाल रहा है इसके ऊपर, तो प्रेशर काफी बढ़ गया मान लो।
तो अब क्या होगा, इसका खून बह रहा है, मान लो, समझो इसका आदमी का खून है, तो खून की नलकी बनाता हूं मैं एक बार, मान लो यहाँ पे ये इसके खून की नलकी है। तो खून के नलकी में क्या था हमारे पास में, ये प्लाज्मा बह रहा है, मान लो खून बह रहा है इसमें एकदम बढ़िया, एकदम शानदार तरीके से। अब वो सबको ध्यान है ना, ऑक्सीजन कैसे डिसॉल्व होती है, दीवारों से डिसॉल्व होती है। मान लो ये ऑक्सीजन के कण है, तो ये क्या हो रहे हैं, जब ये सांस लेता है तो धीरे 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 ये एकाध एकाध अंदर डिसॉल्व हो जाते हैं, अंदर चले जाते हैं, परासरण होता है, अंदर चले जाते हैं हमारे पास में। अब क्या होगा, अब क्या होगा, जब प्रेशर बढ़ जाएगा तो हेनरी के नियम से हमने क्या सीखा कि जब प्रेशर बढ़ जाता है तो गैस की विलेयता भी विलयन में बढ़ जाती है। इसका मतलब क्या होगा, व्हेन प्रेशर इंक्रीजेज तो ये ज्यादा कण जो हैं इसके खून में जाने लग जाएंगे, सारे ही जो गैस के कण हैं वो इसके खून में अच्छे से घुलने लग जाएंगे। क्यों? क्योंकि प्रेशर अगर बढ़ जाएगा तो गैस की विलेयता बढ़ जाएगी, गैस का जो मोल अंश है उस लिक्विड में वो बढ़ जाएगा। तो ऐसे केस में क्या होगा, जैसे ही नीचे जाएगा ना तो इसके खून में काफी ज्यादा मात्रा में और गैस के कण आ जाएंगे जो कि नॉर्मली नहीं होते हैं। क्लियर हुआ? अब उसमें से केवल इसके शरीर में जो घुसे हैं उसमें केवल ऑक्सीजन नहीं है, उसमें नाइट्रोजन भी है, उसमें दूसरी गैसें भी है, उसमें ऑक्सीजन भी है, उसमें N2 गैस भी है, इवन उसमें और भी गैसें जैसे लेट्स से CO2 वगैरह जैसी कुछ कुछ गैसें भी हमारे पास में हो सकती हैं उस सिलेंडर में, क्योंकि हमारी प्रकृति में भी तो ज्यादा गैसें होती है ना, केवल ऑक्सीजन थोड़ी लेते हैं हम लोग। तो ये सारी उसके मान लो खून में बहुत ज्यादा घुल गई। अब अगर मान लो ये वापस ऊपर आता है, मान लो ये वापस ऊपर आता है, तो क्या होगा, प्रेशर कम होना शुरू होगा। और मान लो ये एकदम से ऊपर आ जाता है धुड़ीम करके, तो क्या होगा, अब ये जो गैसें हैं ये अंदर रुक नहीं पाएंगी, क्योंकि जैसे ही प्रेशर कम होगा तो गैसें बाहर आ जाएंगी, प्रेशर बढ़ेगा गैसें पानी में घुस जाएंगी, खून में घुस जाएंगी। जैसे ही प्रेशर बाहर से कम हुआ पानी का, गैसें बाहर आएंगी। अब मान लो ना, जैसे मेरे हाथ में यहां नसें जा रही हैं, तो एकदम से ही जब मैं बाहर आया पानी से, मान लो इतना गहराई से एकदम से ऊपर, उसे तेजी से ऊपर आ गया मैं मान लो, तो क्या होगा, इधर गैसें निकल गई नसों में से अंदर ही, तो वो जॉइंट्स वॉइंट्स में चली जाती है, ऐसे बाहर ही निकल जाती हैं ऐसे ऐसे करके एकदम बावड़ी होकर के, और वो गैसें जो है बुलबुले बुलबुले बन जाते हैं उनके, और वो खून का केशिकाओं में जो नलकियां खून लेकर के बहती है ना, उनमें थक्का जमा देती है, उनमें खून नहीं बहने देती। इस सिचुएशन को बेंड्स बोलते हैं। क्या बोलते हैं? बेंड्स बोलते हैं। काफी पेनफुल होता है जो भी है चीज हमारे पास में, और कभी-कभी जानलेवा भी होता है, जान भी ले सकता है किसी इंसान की। ऐसे पहले हो भी रखा है। हमको जब हमारे टीचर पढ़ाते थे वो बोलते थे और पहले जब गए होंगे ना उसमें गोताखोर पानी में ऑक्सीजन लेकर के, तो जब वो ऊपर आया ना तो नसें फट गई उनकी। मैंने कहा भाई क्या बोल रहे हो, क्या बोल रहे हो।
तो फिर बाद में जब पढ़ा तो समझ में नसें नहीं फट रही। समझो नसें फटने का क्या मतलब है कि केशिकाओं में वो गैसें बाहर निकलने की कोशिश कर रही थी ना, तो उन्होंने धक्के थक्के जमा दिए वहां पे, अब वो निकल नहीं पा रही वहां से बाहर, तो ब्लॉकेजेस क्रिएट हो गए, जॉइंट्स में पेन हो गया, हड्डियों के बीच में गैसें इकट्ठी हो गई शरीर के अंदर, तो काफी पेनफुल प्रोसेस होता है। इसलिए फिर वो गोताखोर क्या करते हैं, उनके सिलेंडर में हल्की गैस भी मिलाई जाती है, जैसे काफी मात्रा में हीलियम आई गैस उनके उसमें सिलेंडर में मिलाई जाती है। यहाँ पे सॉल्यूशन में हमको लिख रखा है, तो अभी देखते हैं। देखो, गहरे समुद्र में सांस लेते हुए गोताखोरों को अधिक दाब पर गैसों की अधिक घुलनशीलता का सामना करना पड़ता है। तो जब अंदर सांस ले रहे हैं, प्रेशर ज्यादा है, तो गैसें उनके खून में ज्यादा घुल जाती हैं। अधिक बाहरी दाब के कारण, बाहर से ज्यादा प्रेशर के कारण ली गई वायुमंडलीय गैसों की विलेयता रुधिर में अधिक हो जाती है, खून में ज्यादा गैसें घुलने लग जाती है। ये एज इट इज NCERT में लिखा हुआ है। जब गोताखोर सतह की तरफ आते हैं तो बाहरी दाब धीरे धीरे कम होने लगता है, इसके कारण घुली हुई गैसें बाहर निकलती हैं। इससे रुधिर में नाइट्रोजन के बुलबुले बन जाते हैं, खून में नाइट्रोजन गैस के बुलबुले बन जाते हैं और ये केशिकाओं में अवरोध उत्पन्न करते हैं, खड़े हो जाते हैं, खून को बहने नहीं देते। और एक चिकित्सकीय अवस्था अवस्था उत्पन्न होती है जिसे बेंड्स कहते हैं, या इसको प्रॉपरली डीकम्प्रेशन सिकनेस बोला जाता है। यह अत्यधिक पीड़ादायक और जानलेवा होता है। इसका देखो सॉल्यूशन क्या है, बैंड्स से तथा नाइट्रोजन की रुधिर में अधिक मात्रा से के जहरीले प्रभाव से बचने के लिए गोताखोरों द्वारा श्वास लेने के लिए उपयोग किए जाने वाले टैंकों में हीलियम मिलाकर तनु की गई वायु को भरा जाता है। अगर ज्यादा नाइट्रोजन है उस गैस में तो वो खतरनाक है, तो ये कह रहे हैं इसलिए उसमें हीलियम भरी जाती है 11.7% और नाइट्रोजन भरी जाती है 56.2% और 32.1% ऑक्सीजन होती है। हीलियम थोड़ी हल्की होती है, इससे नुकसान कम होता है, लेकिन नुकसान यहाँ खत्म नहीं होता। असल में इनको क्या करना पड़ता है, जब ये लोग पानी से गहराई से बाहर निकलते हैं ना, तो जैसे मान लो बाहर आना है तो एकदम से बाहर नहीं आते, रुक जाएंगे ताकि थोड़ा प्रेशर कम हो तो थोड़ी गैसें बाहर आ जाए, सांस से बाहर आ जाए। फिर थोड़ा जब वो और ऊपर आएंगे फिर रुक जाएंगे, फिर सांसें वहां से छोड़ेंगे, वहां पे उनके होता है ना वो बुलबुले बाहर आ जाते हैं उसमें से, तो फिर और प्रेशर कम होगा और गैसें थोड़ी बाहर आ जाएंगी, और ऊपर आएंगे रुक जाएंगे, और ऊपर आएंगे रुक जाएंगे, और ऊपर आएंगे रुक जाएंगे, फिर ऊपर आएंगे तो सेफ है। क्योंकि धीरे धीरे अगर रुक रुक के ऊपर आएंगे तो वहां पे उनका प्रेशर कम होगा, गैस भी बाहर निकल जाएगी जो एक्स्ट्रा घुली हुई है। एकदम से आ जाएंगे बाहर तो बड़ी समस्या है। अब सेम कंडीशन हमें कहाँ देखने को मिलती है, ज्यादा ऊंचाई वाली जगहों पर, जैसे हिमालय वगैरह आप देखोगे, केदारनाथ वगैरह लोग घूमने जाते हैं तो वहां पे ऑक्सीजन की अब उपस्थिति कम है क्योंकि प्रेशर कम हो जाता है। जैसे जैसे ऊपर जाते हैं धरती से तो पृथ्वी का गुरुत्वाकर्षण बल कम है, तो जितनी हाइट पर चले गए तो वहां पे गैसों को खींच नहीं रही पृथ्वी अपनी तरफ। तो वहां पर आप लोग नोटिस करोगे कि सांस कम आती है क्योंकि ऑक्सीजन की मात्रा कम हो जाती है, प्रेशर कम हो जाता है तो विलेयता कम हो गई, समझ रहे हैं इस बात को। तो वहां पे क्या होता है, लोगों की ऑक्सीजन कम हो जाती है, अतः इन जगहों पर रहने वाले लोगों और आरोहकों को जो ऊपर चढ़ते हैं तो इनके रुधिर और उत्तकों में ऑक्सीजन की सांद्रता भी कम हो जाती है। हमारे शरीर में खून में ऑक्सीजन कम हो जाती है। समुद्र के अंदर जा रहे हैं, दाब बढ़ रहा है तो बढ़ जाती है गैस की मात्रा, ऊंचाई पर जा रहे हैं दाब कम होता है तो गैस की मात्रा भी कम हो जाती है। इसके कारण आरोहक कमजोर पड़ जाते हैं। और हमारी बुक में तो यह भी लिखा हुआ है कि स्पष्टतया सोच भी नहीं पाते कि क्या करना है, और इन लक्षणों को एनोक्सिया हम लोग कहते हैं। तो ये हेनरी के नियम के अनुप्रयोग हैं, बहुत शानदार टॉपिक है। अब इसके न्यूमेरिकल्स वगैरह हैं स्टूडेंट्स, वो हम लोग एक काम करते हैं, वो हम लोग नेक्स्ट क्लास में करेंगे, और संभवतया नेक्स्ट क्लास या तो फिर अपन ऐप पर कर लेते हैं, थोड़े वहां पे क्वेश्चंस अच्छे से अपन प्रैक्टिस करेंगे कुछ एक, एक दो दिन, और फिर अपन आगे बढ़ लेंगे। तो अभी खत्म करते हैं आज की इस क्लास को, 10 बजने वाली है ऑलमोस्ट। तो bye bye, take care students, thank you so much, thank you so much for being such a wonderful class. कुछ एक को नींद आ रही है, वो अपने आप को थप्पड़े मार करके जगाएं कृपया करके, अपनी कक्षा में ना सोएं, टाइम जल्दी चेंज करेंगे। Bye bye, take care.